आज हम लोग जानने वाले है एक return statement के बारे मैं, यानि की किसी function से अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, किसी दिस्पले कर रहे थे, कोई function मनद दा था जिसमें हम लोग कुछ task perform कर देते हैं, और उसमें हम लोग print भी कर लेते थे, करना है तो कर सकते हैं नहीं तो नहीं कर सकते हैं वही पर उसका समाप्त कर सकते हैं तो इसी चीज़ को हम लोग क्याते हैं return statement जब आप किसी function से कुछ return लेते हैं तो हम लोग return statement का use करते है return statement can be used to return something from the function in python it is possible to return one or more variables or values python में आपको ये facility मिलती है कि आप एक से अधीक variable या value return ले सकते हैं एक function से क्या इसका meaning होता है कैसे इसको लिखते हैं सारी सी जानेंगे syntax की अगर बात करें तो आपको लिखना है return return आपका keyword है जिन आप between parenthesis या फिर parenthesis नहीं भी लिखते हैं तो भी चलेगा काम इसके अंदर में आप लिखते हैं या रिटर्न के बाद आप लिखते हैं या तो variable या फिर कोई भी expression आप लिख सकते हैं जो कि evaluate होकर आपको return होकर मिलेगा example के तोर पर मैंने 50 लिखा यह हमारे एक integer value हो तो उमारा function 50 return कर देगा जहें वहां आप 50 को parenthesis के अंदर में भी लिख सकते आप सकते हैं अप इस तरह के से कोई variable y भी लिख सकते हैं इस तरह के से multiple values रिटर्न करवा सकते हैं इस तरह के से multiple variables return करवा सकते हैं एक proper इसका example मैं को दिखाता हूं जैसे कि एक function हम को define करya जिसमें def add y मैंने लिखा y हमारा यहां parameter है x मैंने लिखा x equal 10 यह हमारा local variable और c मैंने लिखा c equal x plus y तो x में 10 है plus y में जो भी column जब हम करेंगे तो हम लोग वहां से argument पास करेंगे यहां यहां पर हम लोग इसको print करने के बज़े इसको return कर रहे है यानि कि c में जो भी आएगा वह return हो जाना चाहिए कहां return हो जाना चाहिए जहां इस function को call किया गया है वहां तो चुकि यह जो हमारा function है यह कुछ return कर रहा है तो उसको सेव करने के लिए हम लोग एक variable बना रहते हैं जो कि हम लोग ने यहां बना है सम नाम का जिना आप सम को print कर सकते हैं इसका मैं आपको execution समझाता हूं अच्छे तरीके से तो आपको समझ माएगा इतना code हमारा execute नहीं होता यह line number one में यह line number two में यह three में four में five में और यह six में यहां पर कर रहे हैं देखिए add हमारे function का नाम है और हम लोग यहां function को call कर रहे हैं जिसमें हम लोग ने इसको एक argument पास काया यानि कि यह जो 20 है यह यहां चलायागा जब यह function call होता है तो यह कहता है कि भई मैं तो function हो तो मैं call हो रहा हूं तो मैं अपना control यहां से यहां transfer क यहां transfer होता है यह कहता है कि मेरे पास एक parameter है मुझा argument चाहिए जो argument हम लोगो ने यहां से दिया है 20 तो y equal हो जाता है 20 अब यह execute होता है तो यह कहता है कि x equal 10 है तो x क्या value 10 है c यह exit होता है यह कहता है कि 10 में sorry x में जो कि 10 है और y का value कितना आया है 20 तो 10 plus 20 यानि कि c में कितना आया 30 और हम लोग इस 30 को यहां print करने के वजाए क्या कह रहा है कि return कर दो यह function से return कर दो c यानि कि 30 तो यह return कहां करता है यह return करता है यह return करता है इस function call के पास यानि कि जहां यह कुछ return कर रहा है कोई value return कर रहा है कि इसको हम लोग किसी variable में रखेंगे इसलिए मैंने यहां sum लिखा हुआ है then हम लोग finally यहां sum को display कर लेते हैं बस यह है एक equation इसको एक बार और हम लोग देखेंगे जो हम लोग अभी कुछ दिर कोडिंग में आएंगे तब similarly एक और देखें def लिखा add लिखा y और x equal y यहां हम लोग ने return कर लिया है x plus y यानि कि c मा assign करने के बजाए directly हम लोग इसको एक expression दे रहें कि x plus y करो जो भी value evaluate होकर आया है उसको return कर देना है कहां जहां भी इसको call किया जाएगा वहां देन इसको लोग print कर लेंगे उसी तरीके से आप multiple values भी return ले सकते हैं like मैंने def add underscore sub नम का एक function मना है जिसमें एक हमारा parameter है y x का value हमने 10 दिया हम लोग एडिशन कर रहे हैं साथ में लोग subtraction भी कर रहे हैं addition होकर आएगा c में और subtraction होकर आएगा d में और हम लोग return कर लेंगे c और d दोनों को चुकि दो value return हो रहा है इसलिए जब आप इसको call करते हैं और call करकर जब यह return करेगा तो यहां hold करने के addition वाला answer मिलेगा जब आप some print करेंगे तो आपको addition मिलेगा और जब आप सब प्रिंट करेंगे तो आपको subtraction मिलेगा इसको हम लोग program में देखते हैं और इसको quickly कतम करने की कुछिस करते हैं हम लोग देखने return statement single value जिसमें हम लोग single value को return करना सिखेंगे इसका मैं आपको multiple value बता हूँ वात एक function बनाना है def add parenthesis colon अब मैं डिसकस नहीं कर रहा हूँ कि है def क्यों लिखका है add क्यों लिखका है parenthesis क्यों लिखका है और colon क्यों लिखका है मुझा मैं देख्या आपने मेरा पिछला session देखा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा यह local variable हम लोग एक बना रहे है 10 बनाया then y equal 20 बनाया then c equal x plus y और इसको हम लोग return ले लेंगे return c, c को आप parenthesis के अंदर में भी कुछ इस तरीके से लिख सकते है और आप चाहें तो but यह optional है आप नहीं भी लिखेंगे तो लोग का code run करेगा then यहां पर हम लोग call करेंगे जो प्रम लोग ने बनाया है calling a function इसको हम लोग यह call करेंगे तो add हम लोग ने call कर लिया अभी जैसे यह call किया तो यह हमारा execute होने start होगा तो यह चलेगा कि मैं एक c return कर रहा हूं तो इस c को return करेगा यह यह यहां पर तो उस c C को hold करने के लिए कोई variable चाहिए तो हम लोग इसमें sum एक variable बना रहते हैं जिसमें हमारा C चला आएगा इसका execution देखने से पहले इसको मैं run करके दिखाते हैं तो हम आपको print sum save किया है इसको save करने के बाद इसको run करेंगे तो हमें यह 30 answer देगा अब इसको समझ लिजी कि कैसे यह execute हो रहा एक बार फिर से यहां से यहां तक code हमारा execute नहीं होगा जब तक यह call नहीं होगा तब तक तो यहां हमारा यह call हो रहा है यह call हो रहा है तो यहां से हमारा control transfer होगा यहां पर यह x y value आएगा c addition होगा और c यहां पर जो भी होगा यह 30 यह 30 चलाएगा चुकि return instrument लिखा है तो यह function हमें return करेगा c और यह return करेगा वहां जहां पर इस function को call किया गया है यानि कि यहां पर so basically क्या हो रहा है कि sum equal return होने के बाद यहां c चला रहा है और c क्या है हमारा 30 तो sum equal 30 से लिए आप जब print sum लिखेंगे तो आपको screen पर print 30 यानि कि 30 दिखाई देगा और यह execute होने के बाद इसके नीचे कर कोई code हो तो वह execute होना हमारा start हो जाता है तो यह हमारा basic सा concept है इसके execution का अब आप इसको add करें फिर c में assign करें then c को यहां लिखें फिर return होगा ऐसा करने का सकता नहीं है आप simply इसको return के साथ यही पर addition कर सकते हैं इसको हम लोग हटा देते हैं एक line हमारा save हो रहा है इससे बाकी सारी चीज़ें same जैसे काम कर रही वैसी काम करेंगी और हमें answer भी सही देखने को मिलेगा अब अब अगर हम parameter की बात करें माले जी कि यह y का value में हटा देता हूं और y का value हम लोग है जब parameter यहां से लेंगे तो मैंने parameter लिखका और यहां पर मुझे argument पास करने पड़ेगा 20 तो यह भी हम लोग जानते है कि कैसे काम कर रहा है save करने के बाद हम देखा जिनको नहीं समझे माया उनके लिए मैं बताते था कि कैसे यह चल रहा है यह function कौर यहां हुआ तो यहां से control चलाएगा यहां यह कहेगा कि मेरे पास एक parameter है मुझे एक argument चाही तो मैंने कहा कि low argument यहां y का value चलाएगा 20 यह execute होगा x equal 10 यह execute होगा तो पहले यह इसको evaluate करेगा यानि x का value है 10 y का value है 20 यानि कि यह हो जाएगा 30 return करेगा 30 कहां पर जहां इसको call किया गया है वहाँ यानि कि यहां तेन sum equal कितना हो जाएगा sum equal हो जाएगा आपका 30 वह ही 30 आपको screen पर देखने को मिलता है तो अभी तक हमारा single value यानि कि एक value return हो रहा था अभी हमारा यहां पर multiple value return होगा सो multi value पर multiple value return कैसे लेते हैं सब कुछ same रखते हैं यहां पर हम लोग क्या करेंगे कि एक c बनाएगे equal x plus y करके हमें यह देगा एक हम लोग बनाएगे d जो हमें y minus x करके देगा और दोनों ही हम लोग यहां से return लेगा यानि कि c,d कॉमा करके आपको separate करना है ठीक उसके बाद क्योंकि दो चीजे return हो रही है तो आपको यहां दो variable लिखना पड़ेगा सुम और सब मैं आप दोनों को यहां पर display कर सकते हैं मैंने इसको copy किया पेश्ट किया और यहां पर simply मैं सब कर दोगा सेव किया इसको सेव करने के बाद पहले run कर लेता हूं फिर आपको बताता हूं कि कैसे काम कर रहा है रन किया मुझे 30 और 10 मिल रहा है देखिए कैसे काम कर रहा है यहां पर हमारा function call हो रहा है तो यहां से हमारा control ट्रांसफर होगा यहां यह कह गए मेरे पास एक parameter है तो उसके लिए argument चाही तो मैंने यह argument इसको यहां पर दे दिया नहीं कि y equal हो गया हमारा 20 याद रहिए चाहा है एक जीकेट होता है यह कहता है यह क्या आपकर 10 है plus y का वेलई 20 तो c में चलाता है कितना 30 यह एक जीकेट होता है यह कहता है कि y का value 20 है और x का value 10 है तो 20-10 , d में चलाता है 10 सो C में क्या है 30 है और D में क्या है 10 है जो कि return हो रहा है कहां return हो रहा है जहां इस function को call किया गया वहाँ यानिकी यहां पर 30 पहले दिन उसके बाद 10 तो 30 पहले है तो उसको hold करने के लिए पहला यहां पर variable आपको लिखना है सो basically यह हो रहा है कि sum,sub,equal 30,10 तो यह चलाएगा यहां पर और यह चलाएगा यहां पर यह भी हम लोगों ने देखा वात है बहुत पहले चाहले लोग variable पढ़ रहे थे और data tab पढ़ रहे थे तब देन आप further उसको दोनों को display कर लेते हैं यह प्रिंट कर लेते हैं और आपको screen पर 30 और 10 दिखाए देता है ओके सो यह है इसका execution अब इसमें एक और चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि यहां पर आप चाहें तो एक numeric value इस तरीके से 50 भी लिख सकते है तो यह तीन करेंगे आप सेव करके इसको जब आप रन करेंगे तो आपको 30 10 & A का value जो की 50 आ रहा हुआ भी आपको display करके दिखाएगा तो यह multiple value कैसे आप return लेंगे किसी function से उसका concept hopefully सभी की समझ में आया होगा thanks for watching